हलो एवरिबन मैं आज आपको लेसर नमबर फोर सबजी खाओ इस कविता को सविस्तार समझाओंगे इस कविता में नन्ने नन्ने बच्चों को सारी सबजिया खाने चाहिए नहीं कि बिंडी पसन नहीं, बुली पसन नहीं, कद्दू पसन नहीं, ऐसे कोई बात नहीं सारे सबजिया खाओगे तो विटामिन से वरबुर होगे इस कविता को आपको में सविस्तार समझाओंगे नन्ने नन्ने प्यारे बच्चों जो खाना तुम खाते हो उनमें सब सबजी भी खाओ, क्यों तुम नाक चड़ाते हो इसमें कहां करया है कि नन्ने नन्ने प्यारे बच्चों जो तुम खाना खाते हो उसमें सबजी भी खाओ, नाक मत चड़ा सुन्दर स्वस्थ शरीर बनेगा सबजी खाने से हमारा सरीर सुन्दर और स्वस्थ बनेगा हो जाएगा तेज दिमाग, हमारा दिमाग भी तेज हो जाएगा लोकी, तोरी, खीरा, गोबी और खाओ सर्शो का साज और लोकी, खीरा, तोरी, गोबी और सरसो का साज भी खानना चाहिए तबी हमारा सरीर, हमारा दिमाग, हमारा तेज रहेगा